उदेति भवतो विश्वम वारिधेर इव बुद्बुदः इति ज्ञात्वा एकम आत्मानम एवमेव लयं व्रज। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के पाँचवें अध्याय का दूसरा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, उदेति भवतो विश्वम अर्थात उठा है ऐसे विश्व, वारिधेर इव बुद्बुदः अर्थात जल में जैसे बुलबुला, इति ज्ञात्वा एकम आत्मानम अर्थात ऐसे जान करके एक आत्मा में एवमेव लयम व्रज अर्थात उस ही लय को जाओ। तो यहाँ पर अष्टावक्र अब जनक महाराज से कहते हैं कि ये जो विश्व है ये वास्तव में ऐसे उत्पन्न हुआ है जैसे जल में बुलबुला उत्पन्न होता है। तो तुम इस बात को जान लो और इस बात को जान करके एक ही आत्मा में तुम लय को जाओ। तो बात यही है कि ये जो विश्व है इसका जो अस्तित्व है वह स्थायी नहीं है। जैसे जल में एक बुलबुला होता है, वह थोड़े समय के लिए उत्पन्न होता है, उसके पश्चात जो है वह समाप्त हो जाता है और पुनः जो है वहाँ पे जल ही जल रह जाता है, बुलबुला जो होता है वो रहता नहीं है वास्तव में। तो ठीक इसी प्रकार से ये जो विश्व है ये भी उत्पन्न होता है और फिर ये विनाश को चला जाता है, और ये जो उत्पन्न और विनाश है ये इसका आत्मा में होता है। तो विश्व जो है वह उत्पन्न होता है आत्मा में और फिर वह उसमें ही जो है विलय हो जाता है। तो तुम ये जब जान लोगे या इसको यदि तुम अपने भीतर धारण कर लो तो तुम फिर विश्व को महत्व नहीं दोगे। तुम सोचोगे कि अच्छा ये जो विश्व है ये तो परिवर्तनशील है, आज ऐसा है तो कल वैसा है और परसों कुछ और तरीके का होगा। तो फिर जो हम स्थिरता ढूंढ रहे हैं वास्तव में, वह स्थिरता जो है हम संसार में नहीं ढूंढेंगे, वह स्थिरता हम आत्मा में ढूंढेंगे और आत्मा में ही हम स्वयं को फिर लय कर लेंगे। क्योंकि हमारे साथ तो समस्या यही है ना कि हम स्थिरता को ढूंढ रहे हैं और हम स्थिरता को ढूंढ रहे हैं अस्थिर में। हम इस संसार में स्थिरता को ढूंढ रहे हैं, बहुत सारा धन इकट्ठा कर लेते हैं, क्या सोच के कि अच्छा अब ये धन हमने इकट्ठा कर लिया, अब हमें कुछ नहीं होगा, अब हमारे पास धन है, कुछ भी हो जाए तो ये धन जो है ये हमारे काम आएगा और हमको कोई समस्या समस्या नहीं होगी, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आ, या फिर जो है हम अपने अपने जो हमारे संबंधी गण हैं उनमें स्थिरता ढूंढते हैं कि अरे मुझे कुछ हो जाएगा तो मेरा बेटा मेरी रक्षा करेगा, मुझे कुछ हो जाएगा तो मेरा पति मेरी रक्षा करेगा, इस प्रकार से सोचते हैं। तो ये जो स्थिरता हम चाहते हैं कि हमें स्थिरता मिल जाए, कि हम जो है आराम से एक जगह बैठ जाएं और शांत हो जाएं, शांति से बैठ सकें हम, वो जो स्थिरता है उसको प्राप्त करने के लिए ही जो है हम इतना सारा परिश्रम करते हैं कि धन कमाने के लिए व्यवसाय करेंगे या अपने अपने नाती पोती को उत्पन्न करेंगे ताकि जो है हमें स्थिरता मिल सके। तो ये जो सारी क्रियाएँ हम यहाँ पे कर रहे हैं, हम ये क्रियाएँ कर रहे हैं स्थिरता प्राप्त करने के लिए, और स्थिरता जो है वो हमें इस संसार में मिल ही नहीं सकती, क्योंकि ये संसार जो है ये परिवर्तनशील है और हमारे नियंत्रण में भी नहीं है। और ले दे के जो होता है हमारे साथ वो यही होता है कि स्थिरता तो हमें मिलती नहीं, उल्टा अस्थिरता में ही हम फंसे रह जाते हैं पूरे समय, कुछ ना कुछ करते रह जाते हैं, कुछ ना कुछ करते रह जाते हैं, स्थिरता प्राप्त नहीं कर पाते। परंतु जब हमें ये बोध होता है कि भाई स्थिरता यहाँ हमको मिल ही नहीं सकती, संभव ही नहीं है, क्यों? क्योंकि ये तो एक जल में उत्पन्न बुलबुले के जैसा है ये संसार, ये थोड़े समय के लिए रहता है फिर समाप्त हो जाता है या नष्ट हो जाता है। वास्तव में यदि आप देखें संसार को तो संसार जैसा एक पल पहले था उस जैसा अब नहीं है, उसमें परिवर्तन हो गया है। तो ये संसार तो एक जैसा रहता ही नहीं है, इसमें तो सदा परिवर्तन होता रहता है। तो वो जो संसार पहले था वो संसार अब है ही नहीं, अब तो संसार नवीन संसार उत्पन्न हो गया। तो ये तो संसार ऐसा ही है जैसे जल में एक बुलबुला कि आया और चला गया, इसमें कभी कोई स्थिरता नहीं है। तो जब हम इसमें स्थिरता खोजना बंद करेंगे और जो है हम एक आत्मा में स्वयं को स्थिर कर लेंगे और उसमें ही स्वयं को लय कर लेंगे, विलीन कर लेंगे, अर्थात अपने स्वयं के अस्तित्व को हम महत्व नहीं देंगे, जो ये हमारा अहंकार वाला अस्तित्व है, और हम जो है अपने अस्तित्व को उस रूप में महत्व देंगे कि मैं आत्मा हूँ जो कि स्थिर है, जिससे कि ये संसार उत्पन्न हुआ है, जिसमें ये संसार उत्पन्न हुआ है, तो फिर जो है व्यक्ति जो है वह स्थिरता को प्राप्त कर सकता है। तो वो संदेश यहाँ पे था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।